दोस्तों क्या आप Hi-Translate application के बारे में जानते हैं? अगर आप इस application का यूज कर लेते हैं तो आप English वारे language को आसानी से Hindi में Hindi वारे language को इंग्लिज में translate कर सकते हैं आप कहीं पर भी ट्रंसलेट कर सकते हैं Instagram, Facebook, Gmail जहां पर भी translate करना हो वहाँ पर आसानी से इस application का translate कर सकते हैं सबस अच्छी बात है कि आपको typing भी नहीं करना है कुछ भी नहीं करना है आपका आसानी से हिंदी में translate हो जाएगा अगर आपका दूसरा भासा है दूसरा language है तो आप दूसरे language में भी आसानी से इस application का use करके translate कर सकते हैं यहां आप मैं high translate application के A to Z setting के बारे बताऊंगा अगर आप भी translate करना चाहते है high translate application के चलिए फिर वीडियो सुरू करते हैं इसके लिए आपको पहले play store में आईए उसके बाद आप यहां पे high translate app install कर लिजिए इस तरीके इस टाइब करके install कर लिजिए मैं पहले से install किया हुआ यहां पे open दिख रहा है मैं open पे click कर लेता हूँ open पे click कर लेने के बाद आपके सामने इस तरीके से दिखाई देगा यहां पे tutorial दिखाई दे रहा है इस तरीके से work करेगा आपको यहां पे जो दिखाई दे रहा है ग्रांट पर्मिशन पर पहले क्लिक कर लिए उसके बाद आपके में यहां पर इस तरीके दिखाई देगा फिंगर दिखने बता भी रहा है इस फिंगर पर टच कर लिजेगा उसके बाद आपके सामने दिखाई देगा डिस्प्ले ओवर अधर दिखाई देगा आपको पहले उस एप्लिकेशन को खोज लेना है कहा है उसके बाद select कर लेना है tick कर लेना है टिक कर लेने के बाद उसके बाद दिखाई देगा allow display over add apps दिखाई देगा जो कि disable होगा इसे enable कर लिजेगा उसके बाद आप यहां से बैक हो जाईएगा यहां से बैक हो जाईएगा यहां से बैक हो जाने के बाद आपको यहां पे accept दिखाई देगा accept पे click कर लिजेगा accept पे click कर लेना है फिर आपको finger दिखाई देगा disable दिखाए देरे यहाँ पे click करके enable कर लिजिए उसके आपको सामने इस तरीके से open हो जाएगा यहाँ पे दिखाए देरे I am aware of possible rigs आपको यहाँ पे simple सा check mark कर देना है टिक कर देना है उसके बाद simple सा okay पे click कर देना है यहाँ पे देख सकते है tutorial दिखाए दे रहा है इस तरीके से work करेगा आपको यहाँ पे let's go दिखाए देरे let's go पे click कर लिजिए allow कर लिजिए उसके बाद आपको यहाँ पे दिखाए देरा है आपको got it got it पे click कर लिजिए आप यहाँ पे किस रूप में यूज करना चाहते हैं किस मोड में Simple, General मोड में चाहते हैं तो General मोड में कर सकते हैं या फिर आप Speech मोड में चाहते हैं Speech मोड में यूज कर सकते हैं मैं यहाँ पे Simple मोड ही रखता हूँ यहाँ पे देख सकते हैं Simple मोड रख रही हूँ उपर देख सकते हैं Hindi to English दिखाई दिरा है इसका मतलब यह हुआ कि Hindi वाले को English में translate करेगा अगर आप चाहते हैं कि English वाले को Hindi में translate कर ले तो आप सिंपल सा यहाँ जो arrow है यहाँ पे click कर लिजिए आपका English to Hindi हो जाएगा अगर आपको भासाद language दूसरा है तो आप सिंपल सा English पे click कर लिजिए आपको यहाँ पे मिल जाएगा जो भी language वेगा select कर लिजिएगा उसके आद उस language में असानी से आप translate कर सकते हैं यहाँ से मैं वैक हो जाता हूं सबसे जरूरी चीज़ बतायता हूं आप Hindi के left में देखेंगे blue blue दिखाई देगा नीला नीला दिखाई देग आप जिस पर नीला टिक रहेगा उस language को दूसरे में translate करेगा जैसे हिंदी पे टिक रहेगा तो हिंदी वाले को English में translate करेगा अगा जिस पे टिक रहेगा उसी पे होगा अगा जिस पे टिक नहीं रहेगा उसमें translate हो जाएग जैसे आपको अगर English to Hindi करना है तो आप English के पर इंग्लिस पर करिएगा अगर आप चाहते हैं लेप्ट में देखेंगे एक एरो दिखाई देगा आपको यह रोप पर इसे अपने फिंगर से खीचना इस तरीके से खीच लेंगे जहां पर लेके जाएंगे और इसके लिए आपको इंटरेट आन होना चाहिए यहां पर द देख सकते हैं इस तरीके से आपको यह यह भैडर कर देगा यहां पर इसको मुझे तरीके से आपको यहां पर यह आपको यहां पर ट्राइप हो गया अगर आपको यहां पर टाइप करेंगे यहां पर हो जाएगा अगर आपको यहां पर तरीके साथ यूज कर सकते हैं और अगर आपके टेस्ट हो गए रहा है या फिर फोटो गए रहा है उसका ट्रांसलेट करना है या फिर इसे कहीं ले जाना है उसके लिए आपको यह आप जो arrow दिखाए दे आपको यहां पर click कर लेना है इस तरीके से click कर लेंगे तो आपके शानी चार option दिखेगा एक नीचे move दिखेगा camera दिखेगा page दिखेगा आपका setting दिखेगा अगर आप page पर click करेंगे तो आपका screen पर जितना रहेगा वह आसानी से translate कर देगा अगर आप camera पे click करेंगे तो camera से भी कर सकते हैं, गैलरी से कर सकते हैं, अगर आप setting पे जाएंगे तो आप फिर वहीं पे चले आएंगे, अगर आप move करना चाहें, तो इसे कहीं पर भी move कर सकते हैं, यहाँ पे रख देंगे, तो आपको जो arrow दिखाई दे रहा था,